Everyone, welcome to my channel RAISED TO POWER by Suman Sindhwani, chapter 6 integers, exercise 6.2 and question number 5. And the question is find the sum. कुछ integers गिवन है जिसका हमें सम फाइंड करना है। इससे पहले क्वेश्चंस में हम टू integers को और थ्री integers को ऐड करना सीख चुके हैं। अब इस क्वेश्चन में देखो फोर integers है हमारे पास, तो इन्हें ऐड करना सीखेंगे हम। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है, integers को ऐड करने के लिए ब्रैकेट्स ओपन करनी होती है, मीन्स ब्रैकेट हटानी होती है। तो ब्रैकेट हटाने का तरीका मैंने आपको बताया था, जब हम प्लस के साथ ब्रैकेट हटाते हैं तो प्लस का साइन हट जाता है और ब्रैकेट के अंदर वाला साइन बाहर आ जाता है। तो प्लस का साइन हट गया और माइनस का नाइन आ गया, बाकी और कहीं ब्रैकेट नहीं है तो बाकी integers हमने एज इट इज लिख लिए, ऐसे ही उतार लिए। अब देखो यहाँ हमारे पास फोर integers हैं, तो हम टू टू integers को करके ही सोल्व करेंगे। इन टू को सोल्व कर लेंगे और इन टू को भी सोल्व कर लेंगे। अब देखो ये दोनों इंटीजर कैसे हैं, दोनों नेगेटिव इंटीजर हैं, दोनों माइनस के हैं, सेम साइन के हैं, तो ऐड हो जाएंगे सेवन प्लस नाइन सिक्सटीन, लेकिन साइन किसका रहेगा, माइनस का ही रहेगा। जब माइनस वाले integers ऐड होते हैं तो साइन माइनस का रहेगा। अब ये देखो ये प्लस का फोर और प्लस का सिक्सटीन, ये दोनों भी सेम साइन वाले हैं, ये भी ऐड हो जाएंगे। सिक्सटीन प्लस फोर ट्वेंटी और साइन किसका रहेगा, प्लस का, यानी प्लस वाले दोनों इंटीजर जब हम ऐड करेंगे तो साइन प्लस का रहेगा। अब इसके बाद देखो फोर इंटीजर से दो दो हमने ऐड कर दिए, दो आ गए, माइनस का सिक्सटीन प्लस का ट्वेंटी। अब एक नेगेटिव इंटीजर एक पॉजिटिव इंटीजर, और जब होता है तो हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं। ट्वेंटी में से हमने सिक्सटीन माइनस किया फोर, और साइन किसका आएगा, जिसमें से हमने माइनस किया, ट्वेंटी में से माइनस किया, ट्वेंटी प्लस का था इसलिए साइन क्या आएगा, प्लस का। तो इस तरह से हमारे पास जितने भी नंबर हो उनको हम दो दो करके इजीली सोल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट बी पार्ट, यहाँ भी हमारे पास देखो फोर integers है और सभी के सभी ब्रैकेट में है, तो सारी ब्रैकेट्स ओपन करनी पड़ेंगी पहले। इसे थर्टी सेवन के बाहर कोई साइन नहीं है, मतलब प्लस का साइन है, प्लस से ब्रैकेट खोली तो अंदर वाला साइन यानी प्लस एज इट इज आ गया। फिर प्लस के साथ ब्रैकेट खोल रही है, ये हट जाएगा और क्या आ जाएगा हमारे पास, माइनस का टू। यहाँ देखो प्लस माइनस, प्लस माइनस की माइनस होती है, चाहे आप ऐसे सोच लो या प्लस के साथ हमने ब्रैकेट खोली तो माइनस का sixty five as it is आ गया। इसी तरह से नेक्स्ट ब्रैकेट भी हम प्लस के साइन के साथ खोल रहे हैं तो अंदर का साइन एज इट इज आ गया। फोर integers है, उसी तरह से टू टू integers को हम करके सोल्व कर लेंगे, इन टू को सोल्व कर लेंगे और इन टू को भी सोल्व कर लेंगे। अब ये देखो थर्टी सेवन के आगे कोई साइन नहीं है, तो ये कौन सा साइन है, प्लस का साइन है, तो प्लस के थर्टी सेवन और माइनस के टू, एक प्लस और एक माइनस, क्या होगी, माइनस हो जाएगी। थर्टी सेवन में से टू माइनस किया हमने तो साइन किसका बचेगा, थर्टी सेवन का, यानी कि प्लस का। और यहाँ पर हमारे पास दोनों, दोनों इंटीजर जो हैं वो नेगेटिव हैं, माइनस का सिक्सटी फाइव और माइनस का ही एट है, दोनों सेम साइन है, ऐड हो जाएंगे।
सिक्सटी फाइव और एट सेवेंटी थ्री और दोनों माइनस के थे, इसलिए माइनस का सेवेंटी थ्री। अब देखो, एक प्लस का थर्टी फाइव है और माइनस का सेवेंटी थ्री है, दोनों डिफरेंट साइन है, माइनस हो जाएँगे तो सेवेंटी थ्री में से थर्टी फाइव को माइनस करेंगे तो क्या आएगा थर्टी एट। और साइन आपने ध्यान से लगाना है, अब तक बहुत सारे क्वेश्चन कर चुके हैं आप, तो आपको अच्छे से आ गया होगा कौन सा साइन आएगा अब यहाँ पे सेवेंटी थ्री का, क्योंकि सेवेंटी थ्री में से हमने थर्टी फाइव माइनस किया था और सेवेंटी थ्री का साइन था माइनस, इसलिए यहाँ पे साइन आएगा माइनस। तो इस तरह से ये हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई और इस पूरी एक्सरसाइज में हमने सीखी है addition of integers with number line, without number line. I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। Keep practicing. Thank you.